आज कोडिनेट जिमेटरी में एक important concept को लीनरिटी को लीनरिटी एक बहुत important concept है इस पे हम लोग आज discussion करेंगे questions और उनके concept को बारी-बारी से आपके सामने रखेंगे उससे पहले हमारे quadrigymetry के five videos, five lectures topic wise, concept wise upload किये जा चुके है अगर basic concept और beginning में आपको देखना है तो आप उससे पहले देख लें आज को लीनरिटी के बारे में हम लोग discuss करेंगे जैसा कि बताया था कि अभी बात करेंगे को लीनरिटी की लाई करें, that these points are collinear, suppose ऐसे कि यहाँ पर बहुत सारे points हैं, a, b, c, d, e, f, और, g अब देखें कि एक रेखा पर यह सारे points आ जाएंगे, तो जो line, एकी line पर लाई कर रहे हैं, a, b, c, d, e, यह सारे points collinear हैं, और f और z, यह साब इस समान रेखा पर नहीं हैं, तो इसलिए इनके साथ यह collinear नहीं हैं, जो points एक रेखा पर लाई कर जाएं, हमने यहाँ पर दिखा है, collinearity, collinearity is the behavior of points, कहने का मदलब, a, b, c, तो यह सारे इसी रेखा पर हैं, तो यहाँ पर line common है, एक ही रेखा पर, line common है, points सारे लाई कर रहे हैं, तो points collinear है, points a, b, c, are collinear, तो behavior of points, concurrency is the behavior of lines, यहाँ देखे कि बहुत सारी lines हैं, तीन रेखा हैं, एक common point है, एक common point से तीन रेखा हैं, गुजर रही हैं, तो यह lines collinear, concurrent है, lines are concurrent, तो behavior of lines, अब coincidence ही मदलब, coincidence होते हैं, points and lines, both behavior, मतलब points का behavior है, और line का behavior है, coincident, जैसे यहाँ पर देखे, a point है, 2,3, और p point है, 2,3, तो दोनो एक ही जगा पर incident हुए, और यहाँ पर lines l1, l2 ली गई, 2x plus 3y plus 2, 0, और 4x plus 6y plus 4, 0, दोनो line, अलग-अलग हैं, पर आप देखें, यहाँ two common लेंगे, यह दोनो line सेम हो कोंसाइट करने का एक और तरीका था, कि अगर ax plus by plus 0 दिया गए, आगे बात करेंगे, इनका इनका ratio, तो यह दो गुना है, यह दबल है, यह दबल है, तो कोंसाइट होगी, तो lines and points, lines और points, दोनों कोंसाइट हो सकते हैं, दोनों का behavior है, concurrency, lines, एक common point से गुजर रही होती है, common point हो, तो concurrent, जो होगी, lines होगी, collinearity points के लिए, और collinear points क्या होते हैं, समान रेखा पर lie करें, अब हम लोग geometry के टरम में देखते हैं, कि अगर points दिये गए हो, तो वो points collinear कैसे होंगे, और कैसे questions आएंगे, आपको पहले example में और exercise में questions दिये दे, अब उन सारे questions को solve करेंगे, collinear और इस concept है, बहुत ही अच्छे questions बनते हैं, तो इसको एक अच्छे concept में गिनते हैं, इसलिए हम बिल्कुल particular अलग से आपको collinearity के बारे में आज discuss करेंगे, जैसा कि पहले area triangle की concept को हम लोग सीख चुगे थे, इसका formula भी देख चुगे थे, area triangle ABC जिसके vertices यहाँ पर दिये गए हैं, x1, y1, x2, y2, x3, y3 consider किया, तो area को delta से represent करते हैं, इस formula से, determine के इस formula से, जहाँ पर x1, y1, 1, x2, y2, 1, x3, y3, 1 को determine के form में evaluate करके उसका आदा करते हैं, तो area of triangle के magnitude के बराबर यह formula value evaluate करता है, तो area of triangle geometry में ऐसे आप calculate कर सकते हैं, अब अगर points ABC collinear हो गए हैं, यहाँ पर collinear नहीं है, तो एक triangle consider हुआ, यहाँ पर collinear हो गए, तो ऐसे हो जागा triangle consider नहीं हो पाएगा, area, देखेंगे तो इस line का area का area का है, line segment का area 0 है, तो जो हमने area triangle का formula निकाला था, उसकी value 0 ने चाहिए magnitude wise, तो condition of collinearity, अगर 3 points अगर लिए गए हैं, वो collinear होंगे, तो जब भी कोई points तीन दिये जाएं, अगर आप इस तरीके से determinant की value निकालें, उसकी value 0 आती है, तो points triangle को ना form करके, वो collinear है, एक रेखा में lie कर रहे हैं, इस condition को आप याद रखेंगे, आगे हम लोग कुछ questions करेंगे, उससे और justify हो जाएगा, तो board पे question consider किया है, उसको हम point है, alpha, gamma, beta, beta, plus gamma, alpha, gamma, beta, plus gamma, b point vertices ली गई, beta, gamma, gamma, plus alpha, और C लिया गए, gamma, gamma, alpha, plus beta, तीन vertices consider की गई है, बुला गया कि यह triangle कौन सा होगा, form a triangle which is, option में equality triangle, isosceles, right triangle, collinear, इस तरीके से question दिया जाता है, कि triangle कौन सा होगा, advice किया जाता है, triangle की property, पहले हम लोग पढ़ा चुके है, तो हम लोग यहाँ पर यह नहीं बताने वाले कि triangle कौन कौन से, क्या होते हैं, इसकी properties को देखना हो, तो आप पीछे ही जाके, वीडियो को revise करें, वहाँ पर हमने equality triangle, isosceles, और सारे triangle की properties, और सब को proving बदाई थी, तो वह हम माने चलते हैं कि आप जानना है, अगर यह ऐसा कुछन आया, option में कहीं पर भी collinear हो, कहीं पर भी क्या हो, collinear, quadrant geometric का आप एक थोड़ा सा भी चाहें, learning experiences की बात करें, या मुझे ऐसा देखा है मैंने, कि जहाँ पर भी लगे कि collinear option में है, तो आप जरूर चेक करें कि और gamma alpha plus beta 1, अब अगर हम देखें कि यहाँ पर operation लगाएं, यह column 1 है, column 2 है, तो column 1 में, column 1 plus column 2 अगर कर दें, तो सारी जुड़के alpha plus beta plus gamma, alpha plus beta plus gamma, alpha plus beta plus gamma, मतलब इसको arrange कर दिया है, यह इसलिए वैसे ही रहे गा entries, इसमें कोई समस्या नहीं है, alpha plus beta रहेंगा 1, 1, 1, अब आपको पता है कि determine में common value, column या row से common ले सकते हैं, तो alpha plus beta plus gamma हो गया, बचा है क्या है, यहाँ 1 बचा, यहाँ भी 1 बचा, और यहाँ 1 बचा, अब कोई 2 row या 2 column, तो यहाँ यह क्या हो गए, identical, एक समान हो गए, जब यह identical होती, value क्या होती है, 0, तो इसकी value हो गए, 0, तो हमने बताया था कि अगर आप इस form में determine को रखते हैं, और value 0 आती है, तो वो triangle ना form के points कैसे होते हैं, colinear, तो यह question आपको as a hint और, कह सकते हैं कि इसको basis मान के आगे questions आप लगा सकते हैं, आप ऐसे questions को try करें, कुछ questions हम लोग और लेंगे, उन questions को भी हम लोग प्रूफ अभी हमने लोग उने questions को लिया था, उसमें vertices, तीन vertices consider की थी या तीन points consider की थे, यहाँ पर हमने चार vertices या चार points, coordinate points consider की हैं, एक, दो, तीन और चार, तीन points से generally triangle को मानते हैं और चार points से quadrilator, तो जैसा कि triangle के लिए question आया था, basic quadrilator के लिए question आया, कि पूछा गया कि यह चार points क triangle को लिनियर, quadrilator और triangle पर आधारित एक पूरा पूरा lecture हमने अप्लोड किया है, तो quadrilator और triangle को कैसे identify करते हैं, आप उसको पहले देख लें, उसकी properties ज़रूर जल लें, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आके दुबारा फिर से revise करें या देखें, हमने बोलाए कि यहाँ पर ए इन पॉइंट से तो एक आपने determined बनाई थी 3 cross 3 की, चार पॉइंट से तो चार पॉइंट से कैसे बनाएंगे, तो एक shortcut माने इसको और उसको ध्यान देंगे, इसके वारे हम discuss नहीं किया है, तो इसको shortcut को ध्यान देंगे, देखिए, पहली vertices is minus 2 comma minus 3 ली, और दूसरी vertices 0 comma 0 ली, तो यहाँ पर यह हमारे y coordinate है, दून वर्टाइस के क्या है, आप यहाँ पर difference लीजे, तो difference हमें सा positive लेते है, तो क्या है 3, y coordinate में क्या है 3, अब आप x में difference लीजे, क्या लीजे, x में, तो यहाँ पर difference कितना है 2, ठीक, आपने y coordinate में difference ले लिया वो कितना आया 3 और x coordinate में difference ले लिया कितना आया 2 आगे बढ़िए तो यहाँ पर 2 gamma 3 है अब यहीं पर यह काम फिर से आगे गरिए इसमें difference कितना आया 3 यहाँ के x coordinate में भी आप difference लीजिए तो कितना difference आया 2 ठिक फिर आगे बढ़िए 4,6 Y में difference कितना आया 3 आया और X में कितना difference आया ठीक तो देखिए जो Y में difference आया था उसका X से difference का ratio निकाली है 3 by 2 यहाँ वाले पहले step पहे clear किया तो यहाँ वाले पहर भी 3 by 2 अब वहाँ पर भी क्या आया 3 by 2 ratio समान है मैं दुबारा बता देता हूँ ratio of ratio of difference in Y coordinate ratio का मनलब यह होता है कि यह ratio difference अब अब यह भी कोडिनेट का ratio किसे difference हाँ है अब यह कोडिनेट का ratio तो यहाँ पर रेशियो समान है तो यह क्या होगे? कोलीनियन, ठीक, पीछे आले questions को भी हम लोग एक बार टैली कर लेते हैं, इसी trick से, ठीक, पीछे हमने 3 vertices, A, B, C, इसी order में ली थी की नहीं, आप उसको देख लें, इसी order में ली थी, यहाँ पर Y coordinate में difference करेंगे, देखे difference करेंगे, तो difference का मतलब अंतर, तो अंतर करेंगे तो alpha minus beta ले लिया हमें, और यहाँ पर अंतर करेंगे x coordinate में, तो यह भी आएगा alpha minus beta, अगर ratio लेंगे तो कितना आजाएगा, 1, चिक, ऐसे हमने कहा, यहाँ पर Y coordinate में अंतर लीजिए, तो यहाँ लेंगे, तो gamma minus beta लेंगे, कितना आगया, यह बीटा minus gamma ले ले, हमने गहाँ प्लस माइनस इरिस्पेक्टिव, अब यहाँ पर भी कितना आया, beta minus gamma, ओके आगय कि नहीं, difference लेंगे, subtract लेंगे, subtract लेंगे, difference लेंगे, तो beta minus gamma, beta minus gamma, alpha minus, beta alpha minus, इनका इसे ratio, ratio कितना आजाएगा, 1 ratio 1, यहाँ पर भी ratio कितना, 1 ratio 1, तो यह भी कैसे हो गए, को लेंगे, ठीक, एक question और ले लेते हैं, उसको भी करके देखते हैं, condition लगाते हैं, अगर यह, दोनो properties, दोनो method, अगर feasible हैं, तो आप इसको try करें, को निदा के questions दे देंगे, आप इसको करेंगे, ठीक, तो एक यहाँ पर question हमने consider किया है, points, थोड़ा सा, देखिए, अजीब से लग रहे हैं, फिर भी हम लोग इनको एक बार लिखते हैं, और check करते हैं, यहाँ में बोला कि इनका इनका difference करिए, तो आप 8 by 3 minus 3 करेंगे, तो देखिए, आपके सामने यहाँ कर देते हैं, कुछ लोग अगर confused हो रहे होंगे, difference इसे minus 1 by 3 है, तो हमने difference अंतर जो है plus देने positive, ओके, अब x coordinate में difference करिए, तो 1 ले रहे हैं, हमने बोला कि negative को अड़ा दे रहे हैं, ठिक, अब समझाए बात इतनी, आगे देखते हैं, इसको इसको difference करिए, इसका difference कितना, 27, इसका difference करेंगे, 81, अब हमने बोला कि इसका y coordinate वाला जो difference है, उसका ratio किसे, x coordinate से, तो 1 y 3 है आ ग यहां पर y coordinate करें, इसका 27 से, 81 का, तो 1 by 3 आ गए, यह हमारा बराबर आ गए कि नहीं, ठिक है, तो कैसे हो गए, कैसे हो गए, option नमरा d बना, को linear, ओके, अब इसको shortcut बोलें, यह जो भी बोलें, यह जो भी बोलें, आपको ऐसा लग रहा होगा, shortcut trick जो बोलते हैं, ठिक है, तो clear cut हो गया होगा, कि बहुत सहस है, simple है, एक अच्छा concept, यहां पर आज हम लोग bind up कर रहे हैं, इसको आप कर लेंगे, कुछ questions सभी देंगे, आप वो करिए, आगे, मैंने बोला ही, coordinate geometry एक interesting topic है, तफ नहीं है, इससे बिलकुल भी आप ढरें नहीं, पैसिंस लिए आपको काम कर करना है, कुछ और चाहिए हो, आप उससे demand अपनी आप वहां पर रखें, कमेंट जरूर करें, कोई भी चीज आपको लगे, कुछन के answers या कुछ भी communication बढ़ाय रखें, आगे हम लोग questions कुछ करते हैं, जैसा कि हम लोग regular हार topic के end में, कुछ questions, important questions आपके practice के लिए देते हैं, उसी तरीके से आज भी जो topic पढ़ाया है, कुलिनियर्टी और उससे related या, पहले जो वीडियो दे चुके हैं, वहां तक के questions को हमने यहां पर आधार बनाया है, आपके सामने 7 questions लिए, आप बारी बारी से इनको विबार देख लें, और उनको note कर लें, सबको options में हमने डाला objective बनाया है, जो questions के answer आप करते हैं, justify करने के लिए, आप वहां पर comment में लिख सकते हैं, कोई questions आपको misprint लगे, कहीं पर tutti लगे, तो आप उसको बेहिचक वहां पर पूछ सकते हैं, और questions की length बढ़ाई जाए, या कोई भी suggestion आपको लगता है, कि आपके मन में आता है, क्योंकि कि आप मन से लगाओ से पढ़ रहे होते हैं, तो जो साइध हम observe ना कर पाएं, आप मुझसे बैतर तरीके से हमारे बारे में observe कर सकते हैं, जो भी observation आप जरूर पेहिचक हमारे तरह रखिए, वहाँ पर लिखिए, हम उसको सहर्स मानेंगे, और इसमें हमें कोई तकलीफ नही इस तरीके से मन लगा के आप पढ़ते रहे हैं, आगे बैतर प्रयास के लिए हम लोगे रहेंगे, आज का टॉपिक यहीं तक, थैंक यू